तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे क्या आपके पास पोको कंपनी का कोई भी मोबाइल है और आप अपने पोको कंपनी के मोबाइल के अंदर आप do WhatsApp को यूज करना चाहते हैं, यानी कि आप अपने mobile में do WhatsApp चलाना चाहते हैं अलग अलग नंबर से, तो आप कैसे चला सकते हैं। इस वीडियो के अंदर हम आपको आसान तरीका बताएंगे जिसका आप यूज करके अपने मोबाइल के अंदर आप एक साथ do WhatsApp को इस्तेमाल कर पाएंगे। जैसा कि अभी आपको दिखाई देगा यहाँ पर हमारे मोबाइल में कोई भी WhatsApp नहीं लॉगिन है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे कि अपने प्ले स्टोर पर जाएंगे। प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहाँ से आपको अपना WhatsApp डाउनलोड कर लेना होगा। इस तरीके से अपना WhatsApp आप सर्च करिए, WhatsApp आपका आ जाएगा और यहाँ से आप अपने WhatsApp को इंस्टॉल कर लीजिए। तो आपका एक WhatsApp आपका ये हो जाएगा और ये आपके मोबाइल में चलने लगेगा। तो इस तरीके से आपके मोबाइल में एक WhatsApp डाउनलोड हो गया है, एक WhatsApp को आप यूज कर पाएंगे। लेकिन अब आपको बताएंगे कि आप दूसरा WhatsApp कैसे चलाएंगे, अपने ही मोबाइल के अंदर, एक ही मोबाइल के अंदर कैसे चलाया जाता है। तो दूसरा WhatsApp चलाने का एक और तरीका है, जैसा हम आपको बताते हैं। हमारे पास एक और ये मोबाइल है, तो जैसे हम इस वाले मोबाइल में क्या करेंगे कि अगर हम अपने इस वाले मोबाइल पर अपना WhatsApp हम ओपन करते हैं तो अगर हमारा WhatsApp लॉगिन होगा तो आपको अभी हम दिखाते हैं। यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल मिलेगा। जब आप प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो एक छोटा सा एरो आपको मिलेगा और उस एरो पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक दूसरा मोबाइल नंबर लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप अपना दूसरा मोबाइल नंबर भी आप लॉगिन कर लेना। तो आप एक WhatsApp के अंदर आप दो मोबाइल नंबर को चला सकते हैं, दो मोबाइल नंबर को लॉगिन कर सकते हैं। तो एक तरीका ये हो जाता है एक WhatsApp में दो मोबाइल नंबर को चलाने का। लेकिन अगर आपके मोबाइल पर या आपके WhatsApp में इस तरीके से ऑप्शन ना आए और आपको इस तरीके से प्रोफाइल दिखाई ना दे तो आप क्या करेंगे, फिर आपको करना कुछ भी नहीं है। आप यहाँ से आ जाइए बैक। जैसे आप यहाँ से आ जाएंगे बैक, एक आपका WhatsApp ये हो गया। आप अब इसे ओपन करिए, अपना मोबाइल नंबर डालिए और यहाँ पर लॉगिन कर लीजिए तो आपका WhatsApp चलना स्टार्ट हो जाएगा। जब आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपका WhatsApp चल जाएगा। यहाँ पर आपको एक अपना मोबाइल नंबर डाल के चालू कर लेना है। अब बात करेंगे दूसरा वाला कैसे मिलेगा, तो दूसरा वाला आपको आसानी से मिल जाता है। आपको जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद फिर आपको यहाँ पर एक थोड़ा सा नीचे आना होगा, एक सेटिंग मिलेगा, अभी आपको बताते हैं ऐप्स के नाम से। आपको ऐप सेटिंग पर क्लिक करना होगा। हमारे पास मोबाइल है Poco M6 Pro 5G, आपके पास कोई भी हो सकता है, हर एक मोबाइल में यह सेटिंग मिल जाता है। अब यहाँ पर मिलेगा ड्यूल ऐप्स, अब आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा क्रिएट करने का ऑप्शन, आपको क्रिएट पर क्लिक करना है। क्रिएट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा WhatsApp, तो आपको यहाँ पर एक WhatsApp दिख रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आप WhatsApp पर क्लिक करिए, यहाँ पर मिल जाएगा ड्यूल ऐप्स, अब आप इस पर क्लिक करिए।
जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने आ जाएगा टर्न ऑन। अब आप इसे टर्न ऑन कर दीजिए। अब आपके mobile पर एक और WhatsApp क्रिएट होना स्टार्ट हो चुका है, यानी कि इसी का एक और वर्जन आपके mobile में डाउनलोड हो जाएगा। जैसा कि देख सकते हैं ये सेटिंग चालू हो गया और हमारा WhatsApp क्रिएट हो गया है। अब यहाँ से आ जाइए बैक। जैसे आप यहाँ से आ जाएंगे बैक, बैक आने के बाद आपका WhatsApp क्रिएट हो गया है। इसी प्रकार आप Telegram भी क्रिएट कर सकते हैं अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं। इसी प्रकार फेसबुक भी आप चला सकते हैं अपने mobile पर दो। अब यहाँ से आ जाइए बैक। बैक आने के बाद आपको दिखाते हैं कि हमारे mobile पर do WhatsApp हो चुके हैं। एक हमारा WhatsApp ये हो गया, इसमें हम अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, लॉगिन कर लेंगे। लेकिन यहाँ से आप बैक आ जाइए। बैक आने के बाद एक आपका WhatsApp ये हो गया। जब आप इसके अंदर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे तो आपका एक नया अकाउंट बन जाएगा। तो इसमें आप एक अपना अलग मोबाइल नंबर डालेंगे और उस वाले WhatsApp पर आप एक अपना अलग वाला मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन कर लेंगे। आपके mobile में do WhatsApp चलना स्टार्ट हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने पोको के किसी भी mobile पर एक साथ आप do WhatsApp use कर सकते हैं, एक ओरिजिनल WhatsApp और एक उसका ड्यूल WhatsApp, यानी कि इसी का एक और WhatsApp हो जाता है mobile की सेटिंग से। मैं आशा करूंगा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक जरूर करिए। चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन जरूर कर लेना और हमारे Telegram को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।